नमस्कार, मैं हूं आपका साथी Pankaj Jha और आप मेरे साथ देख रहे हैं Andar Ki Baat. आज Andar Ki Baat में बात akhilesh yadav, samajwadi party के अध्यक्ष, यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री की कबूलनामे की। कबूलनामा, अब आप सोच रहे होंगे मैं कैसी बात कर रहा हूं, ऐसा क्या हो गया कि akhilesh yadav ने कबूल कर लिया है। हालांकि उन्होंने इसका इजहार खुलकर तो नहीं किया है, लेकिन मन ही मन उन्होंने कबूल कर लिया है और कबूल किया है अगले लोकसभा चुनाव को देखते हुए, और ये कबूल किया है उन्होंने गठबंधन की बात, दोस्ती की बात। जी हां, जो akhilesh yadav कुछ महीनों पहले तक ये कह रहे थे कि उनके लिए कांग्रेस और बीजेपी दोनों बस एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, वो यहां तक कह गए थे कि अमेठी में वो इस बार समाजवादी पार्टी का उम्मीदवार देंगे, जबकि कई चुनाव से रायबरेली और अमेठी में समाजवादी पार्टी चुनाव नहीं लड़ती थी। राहुल गांधी और सोनिया गांधी से अच्छे ताल्लुकात का हवाला देते हुए वहां समाजवादी पार्टी चुनाव नहीं लड़ती थी और उनके वोटर कांग्रेस के लिए वोट कर दिया करते थे। लेकिन अब बात बदल गई है, माहौल बदल गया है, वक्त बदल गया है। पुराने साथी यूपी के दो लड़के राहुल गांधी और akhilesh yadav, 2017 का याद करिए, वो फटा पोस्टर निकले यूपी के दो लड़के, वो जो छवि आती थी वो फिर से एक बार यूपी के लोकसभा चुनाव में, यानी लोकसभा चुनाव तो देश में हो रहा है, लेकिन यूपी में जब चुनाव होंगे लोकसभा की 80 सीटों पर, तो वो पोस्टर फिर से नए नारे और नए वादे के साथ दिखने वाला है। अब आप कहेंगे ये सब बात मैं कैसे बता रहा हूं। 23 तारीख को बैठक हुई थी पटना में, याद होगा आपको, और तब akhilesh yadav ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सिर्फ 30 सेकंड की में अपनी बात रख दी थी, कुछ खास नहीं बोले थे। वो कहते हैं ना, दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है। तो कांग्रेस के साथ गठबंधन akhilesh yadav के लिए नई नहीं है। 2017 में वो ये प्रयोग कर चुके हैं, हाथ जला चुके हैं, बात बनी नहीं, सरकार बनी नहीं, योगी आदित्यनाथ बीजेपी की सरकार बन गई। तो इस बार akhilesh yadav आहिस्ते आहिस्ते कदम बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन तैयारी वो गुपचुप तरीके से पूरी कर रहे हैं। आइए आपको हम सिलसिलेवार तरीके से बताते हैं। यूपी में लोकसभा की 80 सीटें हैं। akhilesh yadav ने तैयारी की है कि पहली खेप में, यानी फर्स्ट फेज में, उन 40 सीटों का मैपिंग कर लें जहां हर हाल में समाजवादी पार्टी को लड़ना है, क्योंकि वो जानते हैं कि यूपी में कांग्रेस की जमीन बहुत अच्छी नहीं है।
लोकसभा की एक ही सीट पर यानी रायबरेली से सोनिया गांधी जीती थी। इसके अलावा कांग्रेस कुछ सीटों पर थोड़ा बहुत दमखम है, लेकिन लोकसभा चुनाव में होता क्या है, खासतौर से मुस्लिम वोट बैंक को देखें तो उनका झुकाव कांग्रेस की तरफ होता है, लेकिन वो कांग्रेस को वोट देके अपना वोट बर्बाद क्यों करें। इसीलिए एक तो मुस्लिम वोट बैंक को कंसोलिडेट करने के लिए कांग्रेस से गठबंधन करने का फैसला किया उन्होंने। दूसरी बात, कांग्रेस एक, कांग्रेस एक ऐसी पार्टी है जिसको हर तबके, धर्म, बिरादरी के लोग वोट कर दिया करते थे और आज भी ऐसी सोच रखते हैं बहुत सारे लोग, तो हो सकता है कि वो गठबंधन में, कांग्रेस के गठबंधन में आने से उन्हें फायदा होगा। लेकिन बात जो महत्वपूर्ण मैं कर रहा हूं वो ये कि 80 में से 40 लोकसभा सीटों का सिलेक्शन akhilesh yadav ने कर लिया है। उनकी तैयारी इस बात को लेकर है कि इन सारे लोकसभा सीटों पर अगले डेढ़ दो महीनों में उम्मीदवार तय कर लिए जाएं। कोशिश ये है, हो सकता है दो महीना ना हो, तीन महीना, चार महीने का वक्त लग जाए। कुछ सीटों पर तो उन्होंने कम से कम नाम अपने मन में तय कर लिए हैं, इस बात की आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई है, ना ही पार्टी सर्किल में और अपने कोठरी में यानी करीबी नेताओं के बीच उन्होंने उस नाम का खुलासा किया है। लेकिन जिसको चुनाव लड़ना है उनमें से कुछ नेताओं को उन्होंने संकेत में बता दिया है कि आप फलाने सीट पर जाइए और वहां ज़मीन पर जुड़े रहिए, वोटर लिस्ट बनाइए, बूथ का मैनेजमेंट देखिए, हर तबके बिरादरी से लोगों से मिलिए और एक तरीके से चुनाव प्रचार शुरू कर दीजिए। अभी हुआ यूं कि पटना से लौटने के बाद akhilesh yadav ने आजमगढ़ लोकसभा सीट से जुड़े हुए नेताओं की बैठक बुलाई, जिसमें वहां के विधायक भी थे, पूर्व विधायक रहे, जिलाध्यक्ष रहे और हर विधानसभा क्षेत्र से 10-12 मजबूत नेताओं को उन्होंने बुलाया जिनके कहने से वोट पड़ते हैं और जो उस इलाके में एक्टिव हैं। उनसे जो करीब ढाई तीन घंटे की बातचीत हुई और फिर वहां से जो बात छन कर आई है उसके आधार पर मैं ये कह रहा हूं कि वो एक तरीके से सबको संदेश दे रहे हैं कि इस बार हम चुनाव लड़ेंगे गठबंधन में। उस गठबंधन में एक तरफ समाजवादी पार्टी होगी, दूसरी तरफ कांग्रेस होगी और आरएलडी। आरएलडी जिसका पश्चिमी यूपी में प्रभाव है, इसीलिए अगर हम मोटे तौर पर बात करें तो कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के संभावित जो गठबंधन होने वाला है, मैं उसकी चर्चा कर रहा हूं। अब सवाल ये उठता है कि मन तो बना लिया है कांग्रेस ने भी और समाजवादी पार्टी ने भी कि गठबंधन में ही चुनाव लड़ना है। बात फंसती कहाँ है? बात फंसती है सीटों के बंटवारे पर। कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा। ये बंटवारा भी जो है ना दो तरीके में मामले में फंसता है। पहला सीटों की संख्या और दूसरा किस सीट पर कौन उम्मीदवार लड़ेगा, किस पार्टी का उम्मीदवार लड़ेगा। कुछ ऐसी भी लोकसभा सीटें हैं जिस पर दोनों ही पार्टियों के मजबूत दावेदार हैं। अब वहां मामला फंसेगा।
ये कह दिया गया akhilesh yadav की तरफ से कि किसी भी सीट पर कोई फ्रेंडली कंटेस्ट नहीं होगा। कई बार ऐसा होता है कि गठबंधन में दो या तीन पार्टियां लड़ती हैं और किसी सीट पर मामला फंस जाता है कि दोनों ही पार्टियों के मजबूत दावेदार होते हैं, तो ये होता है कि तुम भी लड़ लो, हम भी लड़ लेते हैं, जो जीतेगा वो सिकंदर। पर इस बार ये तय किया गया है, जो akhilesh yadav की तरफ से कहा गया है कि इस बार ऐसा कोई फ्रेंडली मैच नहीं होगा, कहीं पर भी दोनों उम्मीदवार आम, दोनों पार्टियों के उम्मीदवार आमने सामने नहीं होंगे। आजमगढ़ लोकसभा के नेताओं को जब बुलाया था तो मन की बात की Akhilesh ने। सबसे बड़ी बात जो उन्होंने कही कि अगर गठबंधन में नहीं लड़ते हैं तो विपक्ष के वोटों का बंटवारा हो जाता है और इसका सीधा सीधा फायदा जो है वो बीजेपी को हो जाता है। वैसे गठबंधन में लड़ने के बावजूद भी बीजेपी का हाल बुरा नहीं था। पिछले लोकसभा चुनाव याद करिए, 2019 की बात कर रहा हूं, और तब भी गठबंधन किसमें हुआ था? यूपी में तीन बड़ी राजनीतिक ताकतें हैं, बीजेपी, samajwadi party और बीएसपी। तब तो मायावती और akhilesh yadav ने गठबंधन कर लिया था। उस गठबंधन में आरएलडी भी थी, 38 पर बीएसपी लड़ी, 37 पर samajwadi party लड़ी और 3 पर आरएलडी लड़ी। आरएलडी का खाता तक नहीं खुला था, आप सब जानते हैं। उतना बड़ा गठबंधन होने के बावजूद भी बीजेपी अपने सहयोगी पार्टी अपना दल के साथ 64 सीटें जीतने में कामयाब रही थी। कांग्रेस को बस एक सीट मिली थी रायबरेली। इसीलिए इस बार akhilesh yadav ने देखिए वो कर क्या रहे हैं ना, बूथ कमेटी की बैठक कर रहे हैं, ट्रिकल डाउन थ्योरी। पिछली बार ये हुआ था कि ऊपर से नीचे तक गठबंधन का सूत्र जाएगा एकता का, लेकिन इस बार वो नीचे से ऊपर कर रहे हैं इस तरीके से कि पहले कार्यकर्ताओं के दिल मिले। इसीलिए सबसे पहले वो samajwadi party के बूथ लेवल के कार्यकर्ताओं का मन टटोल रहे हैं, उन्हें ट्रेनिंग कैंप में बुला रहे हैं और फिर सबसे सलाह मशविरा करके कि कहीं भी किसी के मन में कोई खुटका ना रहे, कहीं कोई ऐसी बात ना रहे। गठबंधन हो तो सिर्फ दल नहीं मिले बल्कि दिल भी मिले, जैसा akhilesh yadav की तरफ से कहा जा रहा है, नीतीश कुमार की तरफ से कहा जा रहा है। तो मैं जो यहाँ महत्वपूर्ण बात बता रहा हूँ कि 40 सीटों का एक तरीके से पहचान कर ली akhilesh yadav ने, अब बचती है 40 सीटें, उसी पर वो कांग्रेस के साथ सीट एडजस्टमेंट करेंगे। अब थोड़ा सा आंकड़ों की बात कर लें। 2019 के चुनाव में कांग्रेस एक ही सीट पर जीती थी। इसके अलावा अमेठी में राहुल गांधी, फतेहपुर सीकरी की लोकसभा सीट पर राज बब्बर और कानपुर की लोकसभा सीट पर श्री प्रकाश जायसवाल दूसरे नंबर पर रहे थे। यानी कि उस हिसाब से देखें अगर फार्मूले से कि किसको कौन सी सीट मिलेगी, तो ये जो सीटें हुई चार, उस पर तो कांग्रेस की दावेदारी बनती ही बनती है। इसके अलावा सहारनपुर में देखें तो उसे 2 लाख से अधिक वोट मिले थे। इमरान मसूद जो कि अब बीएसपी चले गए हैं, सहारनपुर के बड़े मुस्लिम नेता माने जाते हैं, उनको वो कांग्रेस से लड़े थे और उनको दो लाख से अधिक वोट मिले थे। बाराबंकी में भी डेढ़ लाख से अधिक वोट मिले थे। इसी चुनाव में अकबरपुर, धौरारा, बाराबंकी, गाजियाबाद, सहारनपुर, हमीरपुर, कुशीनगर, लखनऊ, संत कबीरनगर, उन्नाव और वाराणसी में कांग्रेस तीसरे स्थान पर थी। तो यानी अगर इसको भी हम गिन लें, पहला, पहले पोजीशन पर रायबरेली में रही, फिर जिन सीटों पर वो दूसरे नंबर पर रही कांग्रेस, फिर तीसरे नंबर पर वो सीटें जहां डेढ़ लाख से अधिक वोट मिली वो दो सीटें, इसके अलावा कुछ ऐसी सीटें हैं जहां पर वो तीसरे नंबर पर रही थी। उस आधार से जोड़कर देखें तो करीब पंद्रह सीटें बनती है जहां कांग्रेस की दावेदारी हो सकती है। इसीलिए akhilesh yadav ने ये किया कि कल कब सीटों का बंटवारा होगा, किस पार्टी को कितनी सीटें मिलेगी, कब तय होगा, लेकिन चुनाव में हम जल्दी करें तैयारी, क्योंकि akhilesh yadav ने उस बैठक में कहा, जैसे पिछली बार बीएसपी के साथ गठबंधन हुआ था तो उम्मीदवारों के नाम का ऐलान होने में बहुत वक्त लग गया था। इस बार वो चाहते हैं कि चुनाव से बहुत पहले उम्मीदवार तय कर लिए जाएं, कम से कम samajwadi party के कोटे से। तो यकीन मानिए कि अगले कुछ हफ्तों बाद samajwadi party UP में लोकसभा की 40 सीटों पर अपने उम्मीदवार तय करने जा रही है। आज के लिए बस इतना ही। आपको किन मुद्दों पर बात करना अच्छा लगता है या आपके मन में कोई टॉपिक हो तो आप ज़रूर बताइएगा। आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार।